हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको बैंक के द्वारा जो ऋण प्रदान किया जाता है उसके बारे में बताना चाह रही हूँ कि बैंक किस स्टाइल से लोन एक्सेप्ट करता है। तो बैंक के लोन एक्सेप्ट करने की डिफरेंट टाइप्स की कंडीशंस होती है। उसमें सबसे पहली कंडीशंस होती है कि एज ए सिक्योरिटी के तौर पर बैंक जो है वो गारंटी जो होता है वो जमानत के तौर पर स्वीकार करता है। तो गारंटी से हमारा तात्पर्य होता है कि जिसमें एक व्यक्ति ये प्रतिज्ञा करता है कि जो दूसरा व्यक्ति है अगर वो अपने वचन का पालन नहीं कर पाएगा तो उसकी जो भी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, उसका उत्तरदायित्व है वो इस व्यक्ति के द्वारा वो जवाबदेह होगा। इसका मतलब ये होता है कि जब ऋणी द्वारा ऋण को नहीं चुकाया जाता है तो जो गारंटी करता है, जिसने गारंटी दी है इस बात की, वह उस ऋणी के दायित्व या उत्तरदायित्व जो होता है उसका पालन करेगा और उसके द्वारा जो है ऋण का भुगतान कर दिया जाएगा। कभी-कभी बैंक के द्वारा जो है ये व्यक्तिगत गारंटी होती है। इसमें जो इंडिविजुअल पर्सन जो गारंटी दे रहा है वो इतना कैपेबल होना चाहिए कि वो उस लोन की अमाउंट को इन फ्यूचर जो है वो बैंक को पे कर सके। तो गारंटी का जो अनुबंध होता है वो व्यक्तिगत पर डिपेंड करता है, किसी व्यक्ति की गुडविल पर डिपेंड करता है कि फिर तीसरे व्यक्ति, जो तीसरा व्यक्ति है वो उसके वचन का निष्पादन करता है और उसके दायित्व को पूरा करने का इसमें वचन देता है कि इन फ्यूचर वो कर देगा। तो सेक्शन 126 के अकॉर्डिंग गारंटी की जो है वो डेफिनेशन दी गई है कि गारंटी कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की त्रुटि करने पर तीसरे पक्षकार को ये वचन देता है कि वो उसके दायित्व को पूरा कर देगा। तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति, तो ये हो गया यहाँ ऋणी एक गारंटी करता और एक हो गया बैंक। तो गारंटी के द्वारा भी, गारंटी भी जो है वो प्रतिभूति के तौर पर एक्सेप्ट की जाती है। तो गारंटी की जो विशेषताएं वो है कि सबसे पहला एक लिखित अनुबंध होता है कि आपने मौखिक रूप में कह दिया तो बैंक वाला उसको एक्सेप्ट नहीं करता है, आपको पूरा जो है रिटर्न में जो है उसको देना पड़ता है लिख करके, और उस पर स्टाम्प वगैरह जो होता है वो लगाने पड़ते हैं, और लिखित में देने के बाद आपके हस्ताक्षर और आपकी फर्म की जो भी सील या मोहर जो भी होती है वो उस पर लगानी पड़ती है। इसमें ऑलमोस्ट तीन पक्षकार होते हैं। पहला होता है ऋणी जिसने बैंक से ऋण लिया है, दूसरा होता है गारंटी करता जो उस ऋणी की गारंटी दे रहा है, और तीसरा होता है बैंक ऋण देने वाला जिसको गारंटी करता गारंटी देता है कि इसके द्वारा ऋणी के द्वारा ऋण नहीं चुकाए जाने पर बैंक को वो चुका देगा। तीन पक्षकार होते हैं। इसमें सबसे पहली जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो ऋणी की होती है कि पहला उत्तरदायित्व उसी का होगा कि वो बैंक को सीधे वही ऋण जो है वो चुकाए। जब वो नहीं चुका पाता है और ऋण की परिपक्वता तिथि भी निकल जाती है तब जा कर के बैंक जो है वो गारंटी कर्ता के खिलाफ कार्यवाही करता है। प्रतिभूति, प्रतिभूति का दायित्व जो होता है वो द्वितीयक होता है। प्रतिभूति का अर्थ होता है गारंटी करता। तो गारंटी करने वाले जिसने गारंटी दी है उसका दायित्व सेकंड कैटेगरी का होता है। फर्स्ट वो रेस्पॉन्सिबल नहीं होता, पहले उसके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की जाती है। जब ऋणी नहीं देता है तो होता है। तो इसमें तीन अनुबंध होते हैं। सबसे पहला होता है एक मैन कॉन्टैक्ट होता है, प्रमुख अनुबंध होता है जो ऋणी और ऋणदाता के बीच होता है, अर्थात बैंक और कस्टमर ग्राहक के बीच में होता है। यहाँ कस्टमर जो है वो ऋणी है और बैंक जो है वो ऋणदाता है। इन दोनों के बीच में एक ऋण का अनुबंध होता है कि बैंक उसका ऋण जो है वो एक्सेप्ट कर लेता है। एक होता है सहायक अनुबंध, वो ऋणदाता और प्रतिभूति के बीच में होता है, अर्थात बैंक जो है वो ऋणदाता और प्रतिभूति गारंटी करता है, उन दोनों के बीच में एक कॉन्टैक्ट होता है जिसमें ये वचन देता है कि उसके द्वारा ऋणी द्वारा भुगतान न करने पर वो ऋण का भुगतान करेगा। और एक गर्भित होता है, वो जो गारंटी करता है और ऋणी उन दोनों के बीच में होता है, उन दोनों के बीच में कोई रिलेशनशिप होती है तभी जा कर के ये ऋणी जो है ये गारंटी करता है उसकी जमानत देने के प्रकार होते हैं। गारंटी के दो प्रकार होते हैं, पहली गारंटी होती है तो चालू और दूसरी होती है विशिष्ट। तो चालू गारंटी जो होती है वो विशिष्ट राशि के लिए या विशिष्ट समय के लिए दी जाती है। अब इसमें दो चीज़ें होती है, वो जो है वो डिसाइड होती है कि या तो एक पर्टिकुलर अमाउंट होगी या एक पर्टिकुलर डेट होगी कि मैं एक लाख रुपए की गारंटी देता हूँ, बस एक लाख तक सीमित है, या इकतीस दिसंबर तक इसके द्वारा जितने भी लोन लिए जाते हैं मैं उनके लिए रेस्पॉन्सिबल हूँ। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो है वो लास्ट होगा, उसके तक की गारंटी होगा। और विशिष्ट गारंटी होता है कि जो विशिष्ट उद्देश्य के लिए की गई हो, एक पर्टिकुलर फिक्स अमाउंट के लिए जो की जाती है वो विशिष्ट गारंटी कहलाती है। गारंटी का जो महत्व होता है वो ये होता है कि इससे गारंटी से क्या होता है कि ऋण की प्राप्ति आसानी से हो जाती है। जब कभी भी बैंक को जाकर के कोई इंडिविजुअल गारंटी दे देता है रिटर्न में तो बैंक आसानी से लोन एक्सेप्ट कर लेता है। इससे ट्रेड का एक्सपेंशन होता है, व्यापार बढ़ता है। गारंटी के आधार पर जो लोन एक्सेप्ट होते हैं उनसे हम किसी स्टाइल की कोई इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ स्टार्ट करते हैं जिससे प्रॉफिट होता है। उसके बाद बैंकों को भी लाभ होता है कि बैंकों को इंटरेस्ट जो है उस पर मिलता रहता है, तो बैंक को उसमें प्रॉफिट होने लग जाता है। अब गारंटी के अनुबंधनों में क्या अनुबंधों में क्या सावधानी रखनी चाहिए, वो है सबसे पहला ऋणी के संबंध में पूर्ण जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए कि रियल में जिसको लोन इश्यू किया जा रहा है वो पर्टिकुलर पर्सन कैसा है, उसका बिजनेस क्या है, उसके प्रोडक्शन का साइज़ क्या है, उसकी उसकी गुडविल कैसी है, उसकी इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन बैंक को कलेक्ट कर लेनी चाहिए। सेम ऐसी ही इन्फॉर्मेशन गारंटीकर्ता के बारे में भी होनी चाहिए, उसका व्यवसाय, उसका साइज़, उसकी इनकम, उसके जो है सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेना चाहिए। उसके बाद ये कॉन्टैक्ट हमेशा रिटर्न में होना चाहिए, वर्बली कुछ भी नहीं होता है, मौखिक कुछ भी नहीं होगा। जब तक लिखित में गारंटी करता अपनी सहमति प्रकट नहीं कर दे, वचन नहीं दे दे ऋण चुकाने का, तब तक इस अनुबंध को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। उसके बाद है गारंटी दाता की आर्थिक स्थिति की जानकारी प्राप्त करना जरूरी है। अगर उसकी इकोनॉमिक कंडीशन बेटर होगी, जितना लोन लिया उतने की उसके पास एसेट्स होगी, तभी वो लोन रीपे कर पाएगा। और गारंटी कर्ता की वैधानिक वैधानिक जो है कंडीशंस उसकी भी वो लीगल है या नहीं है, कि लीगली वो रेस्पॉन्सिबल पर्सन है या नहीं है, कहीं अस्वस्थ मस्तिष्क का व्यक्ति नहीं है, कहीं पागल नहीं है, ल्यूनेटिक नहीं है, माइनर पर्सन तो नहीं है, ये सारी बातें बैंक को ध्यान रखना चाहिए। और राशि का स्पष्टीकरण हो जाना चाहिए। गारंटीकर्ता द्वारा पूरी राशि की गारंटी एक्सेप्ट करनी चाहिए, आंशिक रूप से नहीं। उसके बाद जमानत का प्रकार क्या था ये भी देख लेना चाहिए कि चालू दी है या विशेष दी है और अवधि पर्टिकुलर है तो कहाँ तक है और किस तक तक। और अगर मूल ऋणी मर गया, पागल हो गया, दिवालिया हो गया तो ऐसी कंडीशंस में क्या स्थिति होगी। तो ये सब कुछ गारंटी के बारे में था। अब आते हैं गिरवी के बारे में। गिरवी भी एक प्रकार का जो है भारतीय अनुबंध अधिनियम के अनुसार जो है गिरवी को भी एक्सेप्ट किया जाता है कि अगर आप गिरवी रख दो किसी चीज़ को तो बैंक जो है वो आपको आसानी से लोन दे देता है। इसको एक ग्रहणाधिकार के संबंध में ही हम ऐसा मानते हैं कि ग्रहणाधिकारी है कि आपने कुछ वैधानिक वस्तु जो है, कुछ वस्तु जो है वो वैधानिक रूप से बैंक के पास रख दी और बैंक उसको जो है एज ए अपने पास रख लेता, जमा कराएगी राशि पर, और जब तक आप उस लोन का रिपे नहीं करते हो तब तक बैंक आपको उस वस्तु का किसी भी प्रकार का कोई भी राइट्स जो है वो आपको नहीं देता है। तो भारतीय अनुबंध अधिनियम की धारा एक सौ बहत्तर जो है वो गिरवी को डिफाइन कर रही है कि आपने अपने वचन या सुरक्षा के निष्पादन में कोई माल या कोई निक्षेप जो है वो जमा करा दी बैंक के पास। इसमें ऑलमोस्ट जो है वो माल होता है, आप उस माल को जमा करा देते हो बैंक को, और ऋणदाता ऋण के भुगतान के समय उसके उस तब तक उसको अपनी सुरक्षा में रखेगा, उसकी वैसे ही देखभाल करेगा जैसे वो अपने माल की करती है। और ऋण चुकाने के भुगतान के समय ऋणी को वापस जो है वो अपना माल सही सलामत मिल जाता है, तो उसको कहते हैं गिरवी रखना। ये गिरवी जो होता है ये भी अकॉर्डिंग टू कॉन्टैक्ट होती है, रिटर्न रूप में जो है आपको उसके लिए गिरवीकर्ता को जो है वो साइन करना पड़ता है। रिटर्न में सारे जो है अधिकार बैंक को सौंपने होते हैं कि ये जो वस्तु है वो मेरे पास मैंने गिरवी रखी है बैंक के पास। अब गिरवी के लिए जो अधिकृत व्यक्ति होते हैं वो दो ही होते हैं, या तो वास्तविक स्वामी, जैसे जो जिस जो उस एसेट्स का ओनर है, जिसका उस गुड्स पर राइट है, जिसके नाम वो सारे डॉक्यूमेंट्स है, वो पर्सन उसको रख सकता है, या एजेंट को भी ये राइट दिया गया है कि वो अपने स्वामी के माल को भी जो है कुछ समय तक के लिए गिरवी रख सकता है। अगर सह स्वामी है, किसी पर्टिकुलर माल के अगर कुछ ज़्यादा स्वामी होते हैं, जॉइंट में होते हैं, तो उनको भी राइट्स है, और संयुक्त बहुत सारे हैं तो भी है। तो ये सारे लोग जो है उस वस्तु को गिरवी के रूप में रख करके और लोन को रख सकते हैं। गिरवी एज ए सिक्योरिटी के तौर पर सारी जो कमोडिटीज़ होती है वो बैंक को रख दी जाती है। अब इसमें गिरवी ग्रहीता के क्या अधिकार है, बैंक को क्या है? तो सबसे पहला बैंक को अधिकार ये होता है कि वो क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार है। अगर माल जो है वो उसने लिया, उतना नहीं हुआ, उससे कम हुआ, जो वो कह रहे हैं डॉक्यूमेंट उसके अकॉर्डिंग नहीं हुए, सब कुछ उसके अकॉर्डिंग नहीं हुआ, तो बैंक को राइट है कि वो कंपनसेशन के लिए केस कर सकता है। गिरवी माल पर अधिकार लेकिन उसकी वृद्धि पर नहीं। ऑलमोस्ट क्या होता है कि जो गुड्स गिरवी के तौर पर जो रखा गया है एटलीस्ट उसी पर है, अगर उसमें किसी स्टाइल का कोई इंक्रीमेंट हो जाता है, सपोज कीजिए कि मैंने शेयर रखे और शेयर रखे जब सौ रुपये के थे और जब धीरे धीरे वो एक सौ बीस, एक सौ पचास हो गए, तो केवल मात्र बैंक को अगर मैं लोन रीपे नहीं करती हूँ तो बैंक को राइट है सौ रुपये के मूल्य तक उस पर जो भी प्रीमियम, बोनस, डिविडेंड कुछ भी मिलता है तो उस पर बैंक को राइट नहीं होगा। उसके बाद है गिरवीकर्ता द्वारा भुगतान में चूक पर अधिकार। अगर गिरवी कर्ता किसी प्रकार का लोन नहीं रिपे कर पाता है तो फिर बैंक को राइट है कि वो जो गिरवी रखा गया सामान है उस पर अपना अधिकार जमा ले। और गिरवी कर्ता गिरवी रखे माल के संबंध में पूर्ण सूचना प्राप्त करने का अधिकार है कि अगर मैंने कोई भी चीज़ बैंक के पास एज ए गिरवी के तौर पर रखी है, सिक्योरिटी के तौर पर रखी है, प्रतिभूति के तौर पर रखी है, जमानत के तौर पर रखी है, तो मुझे राइट है कि मैं उस एसेट्स के बारे में पूरी जानकारी बैंक से लेता रहूँ कि मेरे माल, मेरे गुल, गेहूँ के पीपे, गेहूँ की बोरियाँ, तेल के पीपे किस स्टाइल से उनको देखने का अधिकार है। और ऋण की वसूली का बैंक को ये अधिकार है, अगर आप बैंक ने अगर ये रखा है तो बैंक को राइट है कि वो अगर अपने गोडाउन में नहीं रखा हुआ है और किसी और के गोडाउन में रखा हुआ है तो बैंक को उसको जा कर के सुपरविज़न करने का राइट है। और ऋण की वसूली का अधिकार है बैंक को कि अगर आप लोन नहीं पे कर रहे हो तो बैंक आपको दो तीन बार नोटिस देगा। अब उसके कर्तव्य क्या, बैंक के राइट्स है कि सबसे पहले वो माल की सुरक्षा रखे, जो भी माल उसने एज ए गिरवी के तौर पर रखा है ग्राहक का, ऋणी का, उसकी पूरी सुरक्षा रखे, उसकी पूरी सेफ्टी रखे, उसके लिए वही रेस्पॉन्सिबल है। उसके बाद है माल का अनुचित प्रयोग नहीं करना चाहिए कि जैसे मैंने मेरी कार रखी गिरवी के तौर पर तो बैंक को मेरी कार को दौड़ाने का कोई राइट नहीं है और ऋण चुकाने पर माल को पूरा देने का भी अधिकार होता है। तो बैंक के ये कर्तव्य होते हैं कि वो माल की सुरक्षा रखे, माल का अनुचित प्रयोग नहीं करे, अगर कोई कॉन्टैक्ट हुआ उसके अगेंस्ट, जो भी हमारा कॉन्टैक्ट हुआ उस कॉन्टैक्ट के अगेंस्ट कोई काम नहीं करे, गिरवी रखे माल को अपने माल में नहीं मिलाए, ये भी बैंक का कर्तव्य है कि अगर आपने खुद भी आप गेहूँ के व्यापारी है, बैंक का कोई व्यक्ति और मैंने भी गेहूँ की बोरी रखी है तो उनको आपस में नहीं मिलाए, और जैसे ही मैं लोन रीपे कर दूँ बैंक को ये राइट है कि वो मेरी जो सारी के सारे जो मैंने गिरवी रखे वो सारा सामान मुझे लौटा दे। तो ये सेकंड टाइप था बैंक के लोन देने का। थर्ड आता है बंधक। तो बंधक के अंतर्गत क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति अपनी अचल संपत्ति को ऋणदाता को ऋण की जमानत के रूप में हस्तांतरित कर देता, उसका अधिकार हस्तांतरित कर देता, तो उसको हम बंधक कहते हैं। एक बार वापस समझ लीजिए, सबसे पहला अचल संपत्ति होती है, ऋणी द्वारा ऋणदाता को ऋण की जमानत के रूप में सारे अधिकार का हस्तांतरण करना ही जो है वो बंधक करना कहलाता है। इसमें 1882 की जो सेक्शन है 58 वो इसको डिस्क्राइब भी कर रही है कि उसके अकॉर्डिंग अगर आप किसी भी लोन के लिए किसी भी अचल संपत्ति का जो भी अधिकार है, अधिकार स्वामित्व है, उसका हस्तांतरण अगर आप बैंक के फेवर में कर देते हो, अगर आप उस हित का हस्तांतरण किसी अन्य प्रयोजन के लिए किया जाता है तो वो अगर ऋण के प्रयोजन के लिए किया जाता है तो वो बंधक कहलाया जाएगा। अर्थात उस एसेट्स पर आपका राइट नहीं होगा, आपको ऑनरशिप ट्रांसफ़र करनी पड़ेगी। ऑनरशिप के सारे डॉक्यूमेंट्स होंगे वो बैंक के रूप में होंगे। इसमें ऑलमोस्ट कोई अचल संपत्ति होती है और उस अचल संपत्ति में निहित का हस्तांतरण जो है हम वो बैंक के फेवर में कर देते हैं जिससे हमने लोन लिया है। अब जो बंधक है वो कई प्रकार के होते हैं। सरल बंधक होता है, सशर्त बंधक होता है, सलाभ बंधक होता है, जिसमें उस एसेट्स से अगर कोई लाभ हुआ तो भी वो होगा। इंग्लिश बंधक होता है कि आप केवल मात्र डॉक्यूमेंट का ट्रांसफ़र कर रहे हो। अधिकार पत्रों पर बंधक ये होता है कि डॉक्यूमेंट आपने बैंक को दे दिए। तो डिफरेंट टाइप्स के जो है ये होते हैं। अब इसकी विशेषता ये होती है कि इसमें स्थायी संपत्तियों के हित का अंतरण ही किया जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई माल नहीं रखा जाता है। एक फिक्स एसेट्स जो होती है, इमूवेबल एसेट्स जो होती है, एटलीस्ट वही बंधक रखी जाती है। संपत्ति के एक से अधिक स्वामी हो तो ध्यान रखना पड़ेगा कि बंधक रखना है, सभी स्वामियों की सहमति होना ज़रूरी होता है। बंधक में वास्तविक सुपुर्दगी नहीं होती, आप बिल्डिंग नहीं देते हो, ओनली डॉक्यूमेंटेशंस का ट्रांसफ़र होता है। जो भी उसके हक पत्र थे, जो उसके अधिकार पत्र थे, उन सभी का ट्रांसफ़र हम बैंक के फेवर में कर देते हैं। और सभी भुगतान करते समय आप वापस सारी संपत्ति या सारे अधिकार पत्र जो है वो बैंक से प्राप्त कर सकते हो। तो बंधक, गिरवी और गारंटी तीन प्रकार की कंडीशन होती है। तीनों के तहत जो है वो बैंक द्वारा लोन एक्सेप्ट किया जाता है। बट बंधक में हम सारे जो भी हमारी एसेट्स थी, उस एसेट्स के जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट थे, उन सभी डॉक्यूमेंट को हम एक लेटर लिख करके बैंक के फेवर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सॉरी, या उन एसेट्स का जो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते हैं वो भी बैंक के नाम से कर सकते हैं। तो बंधक करने के अलग-अलग तरीके होते हैं, किसी भी स्टाइल से संपत्ति को बंधक रखा जाता है। What is the difference between बंधक एंड गिरवी? तो बंधक में जो सबसे पहला होता है कि ऋणी ऋणदाता को भुगतान की सुरक्षा के लिए हित का हस्तांतरण कर देता है। It means ownership मेरी थी तो मैंने ऑनरशिप का ट्रांसफ़र बैंक के फेवर में कर दिया। इसमें केवल मात्र ऋण की सुरक्षा के लिए उसको गिरवी के तौर पर रखा जाता है कि मैं ऋण की सुरक्षा के लिए, सेफ्टी के लिए आप इसको ले लीजिए, अपने पास रख लीजिए माल को। इसमें एक निश्चित समय के लिए हित का हस्तांतरण जो होता है वो किया जाता है। एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक ये एसेट्स आपके नाम रहेगी, जबकि इसमें हित का हस्तांतरण होता ही नहीं, एसेट्स वहीं रहती है, आप लोन चुका दो और अपनी एसेट्स ले आओ। इसमें माल की वास्तविक सुपुर्दगी अनिवार्य नहीं है, आप वो उसको एसेट्स डिलीवर करो ये पॉसिबल होता भी नहीं है और करो ऐसा कोई नहीं है, लेकिन इसमें डिलीवरी कंपलसरी है। आप अपने सारे माल के जो हक पत्र है वो बैंक को ट्रांसफ़र, मतलब इसमें आप बैंक के लॉकर में वो सब रखना ज़रूरी होता है। या तेल के पीपे हैं तो गोडाउन बैंक का ही होगा, उसको देना पड़ेगा। इसमें ऑलमोस्ट अचल संपत्ति होती है, जबकि इसमें चल संपत्ति होती है। दोनों में डिफरेंस है। बंधक जब कभी भी किया जाता है तो आपको अचल संपत्ति, इमूवेबल एसेट्स जो है वो एज ए रखनी पड़ती है, जबकि इसमें मूवेबल एसेट्स आप रख सकते हो। बंधक में संपत्ति बेचने के लिए न्यायालय की अनुमति लेना ज़रूरी नहीं है। अगर आपने बंधक रखा है, आप लोन रीपे नहीं कर पा रहे हो तो बैंक न्यायालय के पास नहीं जाएगा, वो डायरेक्ट एसेट्स को सेल कर देगा। जबकि इसमें संपत्ति अगर आप लोन रीपे नहीं कर सकते हो, गिरवी के तौर पर रखी है, तो बैंक को न्यायालय के पास जा कर के फिर उस एसेट्स को बेचना पड़ेगा। बंधक में बंधक में एक पृथक अनुबंध है, जबकि गिरवी में पृथक अनुबंध नहीं होता। तो this is the difference between बंधक एंड गिरवी। तो this is all about गिरवी, बंधक and गारन्टी। Please like and subscribe my channel.